विस्की का एक या दो पैक बना कर तुरंत पीली जिए और आप आएंगे कि आप पहले से कहीं जादा अच्छा फील कर रहे हैं। सर्दी तथा जुकाम क्या आप जानते हैं कि गरम विस्की पीने से सर्दी बिल्कुल गायब हो जाती है। सर्दी भगाने के लिए स्कॉच लीजिए और उसमें गरम पानी, एक चम्मच शहद और थोड़ा सा नीम्बू का रस मिलाइए। ये स्वास्ति के लिहाज से बहुत ही अच्छा माना जाता है। बढ़ते वजन को रोकती है। अन्य शराब के मुकाबले विस्की में काफी लो कैलरी होती है। ये फाट और कोलेस्टरॉल फ्री भी होती है। अगर आप डायटिंग कर रहे हैं, तो सही मातरा में विस्की पीना फाइदिमन हो सकता है। कैंसर कौन कहता है कि शराब पीने से कैंसर होता है। विस्की इसका उल्टा करती है, इसमें इलाजिक आसिड नामक तत्व होता है, जो कि शरीर में कैंसर बढ़ने के चांस को कम करता है। साथ ही इसमें कई प्रकार के एंटि आक्सिडेंट होते हैं, जो कैंसर से लड़ सकते हैं। इसलिए अगर आप हफ्ते में एक या दो बार विस्की का सेवन करते भी हैं, तो इससे कोई नुकसा नहीं होगा। विस्की में गुड कोलेस्टरॉल होता है, जो कि शरीर में खून की धमनियों को रिसने से रोकता है। अगर आपको भी मधु में हैं, तो आप हफ्ते में एक या दो बार विस्की का सेवन कर सकते हैं, लेकिन कम मात्रा में। पाचन में मददगार। सदियों से विस्की का इस्तेमाल पाचन सायता के लिए किया जाता है। अगर आपने भारी भुजन किया है, तो विस्की पाचन में मददगार साबित हो सकता है। लंबी युम्र विस्की के एंटि आक्सिदेंस मुक्तकर्ण से लड़ती हैं, जो बढ़ती उम्र का सबसे बड़ा कारण होता है। और ये कई बिमारियों से भी बचाता है। अगर इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों की साथ शेयर करें और हमारी चानल डी रिसर्च को सबस्क्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।